नमस्कार दोस्तों आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल परदी वर्ल्ड चैलेंजर में आपका स्वागत है लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यार दे सहयोग करें बहुत ही लैटली है बहुत ही प्यारा सा बॉक्स में है आप देख सकते हैं और इसको मैं खोल के दिखा रहा हूँ हलो गाइस नमस्कार कैसे हैं आप सारे लोग उमिद करता हूँ कि आप सारे लोग बहुत ही बढ़िया होंगे मैं आज आप लोगों को एक टॉप्स पर बात करने वाला हूँ जो कि मैंने पर्चेश किया है और आप लोगों को दिखा हूँगा सारा फंक्सन और यह अपका जो है गिरनारो का है माइक इसमें जो है नवाइस के इंसलेशन बहुत ही बढ़िया है मैंने सारे चीज ट्राइ किया ट्राइ करने के बाद आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ देखिए आज मैं जो पर्चेश किया हुआ है आया हुआ था और मैं आपको दिखाना चाहूँगा यह है आपका बॉक् यह है आपका ग्रेनारो का माइक है मैं आपको इंबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ और इसका सारी फिचर्स आपको बताऊंगा किस प्रकार से है यह ग्रेनारो का माइक है किस प्रकार से है यह वाइडलेस माइक है वाइडलेस मैक्रोफोन अब देख सकते हैं यहां पे जो है आपका प्लाग एंड प्ले है और आपका 20 मीटर की दोरी यहां पर लिखा हुआ है आज मैं इसको इंबॉक्सिंग कर रहा हूँ उसे पढ़ी मैं इंबॉक्सिंग कर चुका था ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊं चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या चीजे हैं करे नारो का यह मिला हुआ है कि इसमें अपको एक वारंटी काड आया हुआ है जो कि आप देख सकते हैं वारंटी करल मैं दिखा रहा है इसमें क्या क्यों है यह आपका नहीं चीज है बहुत beginnings है बहुत ही प्यारा सबॉया इसमें आप देख सकते हैं किसे और इसको मैं खोलके दिखा रहा है क्या है यह देखिए गाइस यह गरेनारो का माईक है है और यह भी माईक है दो माईक मिला हुआ इससे एक ये रिसीवर है जो की यहां पी जो है चारिजिंगा सुविदा दिया गया है और बेखते हैं इन बात है कि इसमें आपका इसी से भी चार्जे कर सकते हैं या उसलिए टीनों को लगा करके इसमें में आपका चार्ज कर सकते हैं चार्जिंग कास्कीता ह सी टाइप का चार्जर लगता उसमें ओउस है और क्या चीज है यह है अपका रहे हैं àsश्वी अजिसमें देखते है क्या-क्या चीज आपको दिछा दे यह आईफॉन के लिए है यह भी आपका 3.5 mm का है जो कि शीव टाइप है इसका यह आपका शीव टाइप के वाल है चार्जी में लगा करकि सकते हैं इस प्रकार से चार्ज कर सकते हैं अब जैसे लगाएंगे न तो इसमें रेड बत्ती फलक्रिंग करेंगे और जैसे चार्ज चार्ज कम्प्रीट हो चाता है चाज कमप्रीट होने के बाद जो है यह इसका नेकर है यहाँ यहां Mormon दैसे आप कणेक्टर है व्यल्क से अनुत लोकिरेंगे लिए यहां पर जलेगा पिर देख सकते हैं यहां पे रेड़ बती जाल रहा है यानि कि आपका फॉन से कनेक्ट हो जुगा है अब इसको मैं मैं किनेक्ट करके दिखा रहा हूं किस परकार से यह काम करता है और किस परकार से सारी चीज़े आपको बताऊंगा हलो गाइस देखिए मैं सेटिंग कर चुका हूं और देखिए आपका जो है जिरेनारो का यह माइक है बहुत बढ़ यहां नौइस के लेशन है और सबसे मैं बात आपको बताऊंगा कि इसमें जो है नौइस के लिए तीन टाइप से जो कि आपका एक प्रेस करते हैं इसको तो वन बार फिलिकरिंग करेंगे और यदि टू बार प्रेस करते हैं तो टू बार फिलिकरिंग करेंगे और यदि थ्री टाइप में प्रेस करते हैं तो थ्री बार फिलिकरिंग करेंगे इसमें आपको मैं दिखा रहा हूं आए देखते हैं यह देखिए गाइस आपका इस्ट प्राइब प्रिस्क प्राइब करेंगे और प्रेस करते हैं किन्वर फिलिक Coping करेंगे देख सकते हैं तो इसका जो है आवाज आएंगे साउन आएंगी दुसरे का आवाज आएंगे जिस प्रकार से वाया वाज आएंगी एक नमर पर तीसरा रिगोडिंग करते हैं तो आवाज बिल्कुल नहीं और यह जो है आपका 20 मीटर की रेंज दिया गिया है और हमारे यहां पर बाड़ी है जो की लगा हो है मकावेगरा वहीं सेड में आपको दिखाने के लिए ले जाएंगे और देखते हैं कितनी दूरी तक आपका यह माईक का आवाज बहुत परफेक्ट तरीके से आपका सुना माय देगा आप देख सकते हैं मैं जाऊंगा вी यह आम का फेंड है दिखाई दे रहा है वहँका पैंड है और वहा है तक की दूरी जो है 177 में गी दूरी और हुआ और मैं आगे बढ़ते जा रहा हूं और यह माईक किस प्रकार से कितनी दुरी तक जो है काम करता है मैं यूज किया हूँ पहले भी और बहुत ही उम्दा माईक है अभी तक मैं मैं 30 फिट के दुरी पे आ गया हूँ और देखिए बगल में बहुत सारा गाड़ी का साउन्ड आ रहा है जो कि इसमें नहीं आ रहा होगा माईक में और अभी तक में मैं 50 फिट की दुरी तक आ गया हूँ आप देखिए और यह देखिए 60 फिट की दुरी तक आ गया हूँ और उमीद है कि आप दोगों को बहुत बढ़िया आ रही होगी है फिट की दुरी ना परहे हैं पैर से तो यह आपका 110 फिट की दुरी तक है यह देखिए आपका और भी मैं बढ़ते जा रहा हूँ आसा करता हूँ कि आपको आवाज के लिए आ रही होगी कि यह 170 फिट की दुरी में अभी खड़े हैं हो सकता आपको दिखाए नहीं दे रहे होंगी और भी यह आगे जाए तो और भी आ सकता है इसमें और बहुत ही बढ़िया नौइस के इंसलेशन भी है क्योंकि बगल में जो है हमारे यहां पर एक मावांसा पुजा होती है जो क कि उस पुजा के व्लक्स भी जो है बहुत सारे ढोलो नगाड़े बजाये जा रहे हैं जो कि आपको दिखाए अपको सुनाएं नहीं पड़ रहा होगा उस अवाज को बॉया के भी माइक हैं वाइरलेस माइक हैं जो कि बड़े सारे लोग जो हैं जो पूर फेमिली से बिलो करते हैं वो सारे लोग इसने पर्चेश कर सकते हैं मैं जब पर्चेश किया इस माइक को माइक जो 2600 नंदी रुपया पर्चेश किया था और देखिए बहुत ही उंदा माइक निकला है और औरों के मुकाले बहुत ही तगड़ा मैसूस हो रहा है और अच्छा तरीके से बनाते हैं तो वो ब्लॉग में अच्छा नहीं लगता है उसे बना सकते हैं वायर वाले माइक से भी लेकिन यह वायलेस माइक है जो कहीं पर भी आप जाएंगे तो कोई दिकत की बात नहीं है कि वायर की जंजट नहीं होगी ठीक है देखिए कि इस प्रकार से आपको मैसू हो गया होगा बहुत ही तगड़ानवास के इसलेशन और वन टू अन्दी माइक है जो कि आप सिंगल माइक कर सकते हैं खुद के लिए यह कहीं पर इंट्रिव्यू ले रहे हैं कहीं पर जा रहे हैं उसके लिए आपका डबल माइक की जोरत होती है और आप पर्चेश करना च थेंक्यू नमस्कार दोस्तों